हेई एभरीवान वेलकम बैक टूम Macha Channel आई हлюоп आप सभी ठीक होंगे और मेरीसिपी को इंजॉइ करते होंगे और मे हैं चैनल को अब तक सबस्क्राइब कर चुकी होंगे मेरीसिपी आपको कैसी लगती है वो मुझे जरूर बताएं और मेरे को comment section में बताएं कि कोई और recipe आपके लिए बनानी है तो भी आप मुझे suggest कर सकते हैं कि मैं next recipe क्या बनाओं तो आज मैं फिर से हाजिर हुँ आपके लिए एक नई recipe के साथ यह बहुत tasty सी recipe है तो आज हम बनाएंगे लोब्या की रेसिपी वो भी बिल्कुल अलग स्टाइल में यह बिल्कुल ही हटके स्टाइल होगा तो आप इसे ज़रूर ट्राय करना तो हमने यहां पे लगबग 200 ग्राम लग लिये थे यह हमने दो लिये थे लोब्या हमने इसे 5-6 घंटे के लिए भीग इसे हम उबलने के लिए रख देंगे पर हम इसमें धक्कन नहीं लगाएंगे हम इसमें एक उबाल आने तक वेट करेंगे क्योंकि इसमें जाग बनता है तो हमें वह जाग निकालना है तो यहां पर देखिए यह उबल जुका है यह ज्यादा जाग नहीं बनता है कई बार ह में हल्दी और नमक मिला के फिर इसमें सीटी लगाए वरना आप चाहें तो यह प्रोसेस को स्किप करके डारेक्ली भी आप इसे सीटी लगा सकते हैं उसमें हल्दी और नमक डालके एक सीटी आने के बाद इसे हम धीमियाज पर 3-4 मिन्त पकने देंगा फिर बंद कर देंगे जब तक हमारी सीटी निकल रहे हैं तब तक हम यहाँ पे ग्रेवी की तियारे करते हैं यहाँ पे हमने एक बड़ी साइस की और एक छोटी साइस की प्यास लेती हैं और उसे हमने फाइनली चॉप कर लिया था हमारी प्यास चॉप हो चुकी है और यहाँ पे हमने ली थी तीन हरे मेच, दो छोटे टमाटर और कुछ लसन की कलियां ली थी हमने और इनका हमें पेस्ट बनाना है, इनके हम प्यूरी बना लेंगे इसके बाद हम एक और पेस्ट बनाएंगे, उसके लिए हम लेंगे दही दही को हमने चीज़े फेंट लिया था इसमें हम मिलाएंगे लाल मेश पाउडर स्वाद अनुसार मिलाएंगे आप उसमें हम मिलाएंगे हल्दी पाउडर और फिर धनिया पाउडर धनिया पौडर हमें ज़्यादा यूज़ करना है तो धनिया पौडर की कुएंटिटी हम ज़्यादा लेंगे और बाकी आप मिर्च की कुएंटिटी अपने हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं और फिर इसको हम अच्छे से मिक्स करके इसका अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे यह पेस्ट फ्लेवर का वह एलिमेंट है जो की पूरी डिश को चेंज करके रख देता है कढ़ाई हैं यहां पर अच्छे से गरम रूच चुकी है इसमेँ ले लिय हैं बड़े चमत सरसो की तेल और इसमें हम डालते है काले मिर्च और लॉंग हमने यहां पर दो से तीन काले मिट और दो से तीन लॉंग लिया है, इसमें हमने डाले है जीरा, जीरा जब अच्रे से पक जाएगा, इसमें हम अपने डालेते हैं, अब फाइंली चॉप्ट हमारे प्यास, प्यास को हमने अच्छे से भुनना है, जब तक यह ब्राउन नी जा चलाते हैं धेकि अब प्राउन यहां कि ए देग्व अब इसमें आड़ करेंगे ट्माटर के प्रूरी भनाइ ठाइड मगए और इसे भी हम अच्छे हैं दीरे अच्छे न अलेंगे इसे हमें medium flame पे ही अच्छे से भुनना है जब यह थोड़े से भुन जाएगी तो इसमें हम पाकी की चीज़े एड़ करेंगे यह देखिए कितने अच्छे से लगभख भुन चुकी है आधी से जादा यह भुन चुकी है तब हम इसमें विलाएंगे जो हमारा दही का पेश थ तब तक ने देंगे जब तक ये अपना ऐल जो है उसे इसे अच्छे से रिलीज नहीं कर देता इसे हम इस तरीके से चलाते हैं अब तेज आच पर डालेंगे तो यह अच्छे से भुनेगा निए और दही फट जाएगा इसलिए हम इसे मीडियम फ्लेम पर ही करेंगे देखिए तब तक हमने अपनी लोबिया चेक कर लेते हैं, हमारी लोबिया भी अच्छे से उबल चुकी है, बिल्कुल अच्छे से रेडी है, यहां पर हमारी तब तक ग्रेवी भी अच्छे से बुनके रेडी है, आप इसमें देख सकते हैं, अच्छे से रिलीज हो चुका है यह गोता है रहा है कि अपनी ऑपना गाल अब लू हुआ है कि इसमें हम अपना लोब्यاج एड़ करें गशलुए मीडियम पर लोब्याड करने के बाद रिखाव को आप या लाजाए था कि इसमें अच्छे से उबाiness कर दिए गए वह इस तरही की चलाते हुया जो हमने दही का पेस्ट इसमें डाला था वो इसकी consistency को भी बहुत अच्छा कर देगा और इसके texture को भी बहुत creamy creamy सा बना देगा इसे हम दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे धक्के इदेखिए अच्छे से पक चुका है इसका oil भी अपर आ चुका है तो इसमें हम डाल लेत श्रीड़ करने चाहिते हैं रिखनी अधनिया के बाद एक से दो मिंट से हम और पकने देंगे इसे मुन्चे से वख खिलेते हैं इसकी जबिए इसके जिए इसके सब्सक्राइब डालेंगे गरम मसाला आप स्वाद अनुसा डाल सकते हैं कि पहले भी खड़े मसालों का इस्तमाल किया है तो आप इसी लिए इसको कम या जादा भी डाल सकते हैं और आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं तब यह बहुत टेस्टी लगेगा देखे कितना अच्छी सी और यह पके रेडी था तो हमने इसकी फ्लेम कर दी थी बन और इसे हमने सर्विंग बाल में निकाल लिया था तो हमारी जो बलूबिया है वो बिल्कुल बनके रेडी है आई होप यह आपको अच्छी लगी होगी इसे हम दनिया से गार्णिश कर लेते हैं अगर यह रेसिप आप देना चाते हैं तो आप उसे कमेंट में मुझे जरूर बताएं और मेरी रेस्पी अच्छी लगती हो तो इसे शियर करें लाइक करें और मेरे चैनल को बिल्कुल फ्री में सब्सक्राइब करें थैंक यू